इस वीडियो में हम लोग सोशल Science के सेकेंड चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका टाइटल है the earth and the changes on it. इस चैप्टर में हमें डिटेल में पढ़ना है कि हमारे अर्थ, हमारे प्लेनेट अर्थ पे क्या-क्या चेंजेस होते रहता है और उसका क्या-क्या रीजन्स है और उन चेंजेस के कारण हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है, क्या-क्या नुकसान होता है, इन सभी चीज़ों को हमें डिटेल में पढ़ना है। इससे पहले मैंने DAV public school के स्टूडेंट्स के लिए जितने सारे वीडियोस बनाए हैं सभी आपको subject wise, class wise playlist में मिल जाएंगे, तो आप PLAYLIST में जाके उन वीडियोस को कभी भी देख सकते हो। उनको देखने के बाद अगर आपको वो हेल्पफुल लगते हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि इसी तरीके के वीडियोज़ इस चैनल पे आते रहते हैं। हमेशा की तरह चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ब्रेन मैपिंग करेंगे ताकि पता चले हमें कि कौन-कौन सा टॉपिक इस चैप्टर के अंदर में हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले तो हम लोग जानेंगे, एक पैराग्राफ में हमें बताया गया है कि हमारे अर्थ पे चेंजेस क्यों होता है, तो ये हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एक्सटर्नल, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एक्सटर्नल प्रोसेसेस के बारे में कि हमारे अर्थ के बाहर से कौन-कौन सा प्रोसेस होते रहता है जिसके कारण हमारे अर्थ पे चेंजेस आता है, और वो सब प्रोसेस क्या-क्या है। पहला है वेदरिंग, दूसरा है इरोजन और तीसरा है डिपोजिशन। इन तीनों टॉपिक को डिटेल में हम पढ़ेंगे। इतना तक हम लोग पार्ट वन में कंप्लीट कर चुके होंगे। उसके बाद पार्ट टू में यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे agents of gradation. Agents of gradation का मतलब ये हुआ कि ग्रेडेशन के लिए कौन-कौन सा चीज़ जिम्मेवार होता है, कौन-कौन सा चीज़ हेल्पफुल होता है। ग्रेडेशन क्या होता है वो हम लोग पार्ट टू में जानेंगे, और उसका एजेंट क्या-क्या है, running water, glacier, wind, sea wave, सब के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कि ग्रेडेशन में ये सब कैसे हेल्प करता है। उसके बाद सबसे लास्ट में यानी कि पार्ट थ्री में हम लोग पढ़ेंगे सॉइल के बारे में, सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है and distribution of major soil types, कितने टाइप के सॉइल हमारे इंडिया में पाया जाता है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो इस तरह से तीन पार्ट्स में हम इस पूरे चैप्टर को पढ़ लेंगे और इसके बाद दो वीडियो और आएगा जिसमें कि हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे। फर्स्ट पैराग्राफ में हमें बताया गया है यहाँ पे कि हमारे अर्थ पे चेंजेस क्यों होता है और कैसे होता है। यहाँ पे लिखा है the surface of earth never remains the same, हमारे अर्थ का सरफेस कभी एक जैसा नहीं रहता है। इट कॉन्स्टेंटली अंडरगो चेंजेस, इसमें हमेशा कुछ ना कुछ बदलाव होते रहता है। These changes can be sudden और ग्रेजुअल, और ये जो बदलाव है अचानक से भी हो सकता है यानी कि सडन भी हो सकता है, और धीरे धीरे भी बदलाव हो सकता है यानी कि ग्रेजुअल भी हो सकता है। The sudden changes originate inside the earth. Sudden change जब भी हमारे अर्थ पे होता है तो उसका रीजन जो होता है वो हमारे अर्थ के अंदर से स्टार्ट होता है। वो रीजन क्या-क्या हो सकता है, ड्यू टू वोल्केनिक और अर्थक्वेक एक्टिविटीज़। या तो वोल्केनो जब फटता है तो सडन चेंज होता है हमारे अर्थ पे, या तो अर्थक्वेक आता है तो सडन चेंज होता है, अचानक से बहुत ज़्यादा चेंजेस आ जाता है हमारे अर्थ पे। These forces bring radical changes and are easily visible. Volcano के कारण और अर्थक्वेक के कारण जो चेंज आता है वो बहुत बड़ा चेंज आता है और उसको हम लोग आसानी से ऑब्जर्व कर पाते हैं। On the other hand some changes are very slow and take place gradually over a long time. और कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं जो कि बहुत स्लो होते हैं और उन चेंजेस को होने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। और ऐसे स्लो या ग्रेजुअल चेंज का एग्जाम्पल क्या क्या है, जैसे कि मिट्टी को जब बहा कर रेन वाटर ले जाता है तो वो बहुत स्लो चेंज होता है, हमें पता भी नहीं चलता है कि कुछ बदला वहाँ पे। और अगर कोई नदी रास्ता बदलती है तो अचानक से नदी अपना रास्ता नहीं बदल लेती है, वो बहुत स्लो चेंज होता है, ग्रेजुअल चेंज होता है, उसके बाद नदी अपना रास्ता बदलती है। उसके बाद जब विंड विंड के कारण अगर कोई सॉइल पार्टिकल उड़ के एक जगह से दूसरे जगह जाता है तो वो भी बहुत स्लो चेंज है। ये सब हम लोग आसानी से देख नहीं पाते हैं। अभी जो हमने दो टाइप का चेंज देखा, एक तो सडन चेंज और एक ग्रेजुअल चेंज। तो इसका जितना भी रीजन इस पैराग्राफ में हमें दिया हुआ है वो सब नेचुरल रीजन है, उसमें ह्यूमन का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। लेकिन ह्यूमन भी इन्वॉल्व होता है हमारे अर्थ पे बहुत सारे चेंजेस लाने में, उसी के बारे में यहाँ पे हमें बताया गया है। Human factor can play an equally important role in changing the surface of earth. Human के कारण भी हमारे अर्थ के सरफेस में बहुत सारा चेंजेस आता है। इसका बहुत सारा एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि कटिंग डाउन ऑफ फॉरेस्ट। जब ह्यूमन फॉरेस्ट को काट देते हैं तो अर्थ के सरफेस में बहुत बड़ा चेंज आता है। कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, रोड बनाने से भी चेंज आता है। ब्रिज एंड रेलवे लाइन, जब ब्रिज बनता है या रेलवे लाइन बनता है तो भी चेंजेस आता है। लार्ज स्केल माइनिंग, जब बहुत गहराई तक माइनिंग किया जाता है, माइनिंग करने का मतलब हुआ कि ज़मीन को खोदकर बहुत सारा यूजफुल चीज़ जो हमारे अर्थ के अंदर है उसको निकालना, तो इससे भी अर्थ के सरफेस में चेंज आ जाता है। बिल्डिंग ऑफ डैम्स, जब बांध बनाया जाता है तो उससे नदी का रास्ता बदल जाता है और इसके कारण से भी हमारे अर्थ पे बहुत, हमारे अर्थ का जो सरफेस है उसमें चेंजेस आता है। In this chapter we will study about the processes that are involved in bringing gradual change upon the earth surface. और इस चैप्टर में हमें पढ़ना है कि ग्रेजुअल चेंज का क्या-क्या रीजन है, हमारे अर्थ पे जो ग्रेजुअल चेंज यानी कि बहुत धीरे-धीरे जो बदलाव आता है उसका क्या-क्या रीजन है। जो यहाँ पे सडन चेंज हमारे अर्थ पे होता है उसके बारे में हमें डिटेल में नहीं पढ़ना है, यहाँ पे सिर्फ हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे ग्रेजुअल चेंज यानी कि स्लो प्रोसेस जो हमारे अर्थ के सरफेस को बदलने में होता है, सिर्फ उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एक्सटर्नल प्रोसेसेस। हमारे अर्थ के सरफेस पे चेंजेस लाने में कौन-कौन सा एक्सटर्नल प्रोसेस इन्वॉल्व होता है उसके बारे में यहाँ पे हमें पढ़ना है। एक्सटर्नल प्रोसेस एग्जैक्टली होता क्या है इसके बारे में यहाँ पे एक लाइन में हमें बताया गया है, any process working on earth surface and bringing change on it. अगर कोई ऐसा प्रोसेस है जो कि अर्थ के सरफेस पे हो रहा है यानी कि अर्थ के ऊपर में हो रहा है, is known as external process. उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल प्रोसेस बोलेंगे। अर्थ के अंदर जो चीज़ हो रहा है उसको हम लोग एक्सटर्नल नहीं बोलेंगे, उसको हम लोग इंटरनल प्रोसेस बोलेंगे। इंटरनल प्रोसेस का क्या एग्जाम्पल है, जैसे कि वोल्केनो हो गया, अर्थक्वेक हो गया, ये दोनों इंटरनल प्रोसेस का एग्जाम्पल है। द एक्सटर्नल प्रोसेस में lower the level of land by wearing away the rock particles. External process के कारण अगर कहीं पे ऊंचा जगह है, कहीं का लैंड अगर ऊंचा है तो उसका वेयरिंग होने लगता है, धीरे धीरे वहाँ के पार्टिकल्स मूव करने लगते हैं और उसका लेवल डाउन हो जाता है और वो धीरे धीरे समतल हो जाता है। और उसके अपोजिट भी हो सकता है एक्सटर्नल प्रोसेस के कारण, वही यहाँ पे लिखा है, it can also raise the level of land where the soil particles are deposited. और अगर कहीं पे बहुत नीचा ज़मीन है तो उसको फिर से उसका लेवल अप भी कर सकता है एक्सटर्नल प्रोसेस। मतलब अगर कहीं पे ऊंचा जगह है तो एक्सटर्नल प्रोसेस के कारण वो धीरे धीरे उसका लेवल डाउन भी हो सकता है, और कहीं पे अगर नीचा जगह है, कहीं पे गड्ढा है, तो एक्सटर्नल प्रोसेस के कारण वो गड्ढा भर के फिर से लेवल अप भी हो सकता है। External processes include changes on account of weathering and gradation. और एक्सटर्नल प्रोसेस का यहाँ पे हमें दो एग्जाम्पल दिया गया है, पहला है वेदरिंग, दूसरा है ग्रेडेशन। वेदरिंग में क्या होता है और ग्रेडेशन में क्या होता है, अब हमें इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है। तो सबसे पहले समझते हैं कि वेदरिंग एग्जैक्टली है क्या और इस प्रोसेस में क्या होता होगा। तो यहाँ पे उसके बारे में डेफिनेशन लिखा है वेदरिंग का। The term weathering refers to the process that breaks rock into smaller particles. Weathering एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि एक रॉक का छोटा-छोटा टुकड़ा होने लगता है। एक बड़ा पत्थर जैसे यहाँ पे है तो वो धीरे-धीरे टूट-टूट के छोटे-छोटे, धीरे-धीरे टूट-टूट के छोटे-छोटे पार्टिकल्स में वो बटने लगता है। It includes erosion and deposition. और वेदरिंग होने के कारण ही इरोजन भी होता है और डिपोजिशन भी होता है। अब इरोजन क्या है और डिपोजिशन क्या है उसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, दो टॉपिक अलग से हमें दिया गया है। They disintegrate as they are expose to all types of weather changes. और इसमें हमेशा डिसइंटीग्रेशन होते रहता है। डिसइंटीग्रेट होने का मतलब हुआ कि छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाना। तो ये हमेशा छोटे-छोटे टुकड़ों में बटते रहता है। क्यों? क्योंकि हर टाइप का वेदर चेंज इस पर इफेक्ट डालता है, क्योंकि ये ओपन टू वेदर चेंजेस है। तो अगर गर्मी होगा तो भी इस पर इफेक्ट आएगा, बरसात होगा तो भी इफेक्ट आएगा, ठंड होगा तो भी इस पर इफेक्ट आएगा, और इसी के कारण इसमें कंटिन्यूअस डिसइंटीग्रेशन होते रहता है। The effect of weathering can also be seen on stone monuments and buildings where pieces of stone get flaked off and iron railings get rusted. और वेदरिंग इफेक्ट को हम लोग पुराने पुराने मॉन्यूमेंट्स, पुराने इमारतों में भी देख सकते हैं, जहाँ पे क्या होता है कि पत्थर टूटने लगते हैं और अगर कोई लोहा का चीज़ बना होता है तो उसमें जंग लगने लगता है। तो ये सारा क्यों होता है, ये सारा चेंजेस क्यों होता है? वो होता है वेदरिंग प्रोसेस के कारण। तो यहाँ तक हम लोग समझ लिए कि वेदरिंग में एग्जैक्टली क्या होता है और इसके कारण हमारे अर्थ के सरफेस पे कैसे चेंज आता है। अब हमें पढ़ना है ग्रेडेशन के बारे में। दो चीज़ हमने पढ़ा था कि एक वेदरिंग के कारण हमारे अर्थ के सरफेस पे चेंज आता है और एक ग्रेडेशन के कारण। तो ग्रेडेशन के बारे में यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है, डू you know में दो तीन लाइन में हमें समझा दिया गया, तो इसको अच्छे से समझना। ग्रेडेशन का डेफिनेशन यहाँ पे दिया है, gradation means levelling of land. Gradation का मतलब हुआ लैंड को लेवल में ला देना। तो यहाँ पे ध्यान से देखो लैंड लेवल में कैसे आता है। कहीं पे ज़मीन ऊंचा हो सकता है कुछ इस तरीके से, और कहीं पे ज़मीन नीचे हो सकता है, ऐसे गड्ढा हो सकता है ज़मीन में। तो अगर हम लोग इसको लेवल में ला दें तो वो कुछ ऐसा हो जाएगा, है कि नहीं? ये ऐसा हो जाएगा लेवल में आने के बाद, और ये भी ऐसा हो जाएगा। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, इसका ऊपर का लेयर को हमें कट, कट आउट कर देना पड़ेगा, तभी ये लेवल में आएगा। और इसमें क्या करना पड़ेगा, इसमें फिल करना पड़ेगा, तभी ये लेवल में आएगा। तो वही दो चीज़ यहाँ पे बताया गया है। It occurs in two ways. Gradation जो होता है दो तरीकों से होता है, एग्रेडेशन एंड डीग्रेडेशन। तो सबसे पहले समझते हैं कि एग्रेडेशन क्या होता है। एग्रेडेशन का डेफिनेशन लिखा है, aggradation means adding of sediments and raising the level of land. अगर कहीं पे ज़मीन डाउन है और अगर हम लोग इसमें सेडिमेंट्स को ऐड करें, कुछ पार्टिकल्स मटेरियल अगर कुछ ऐड करें, तो इसका लेवल धीरे धीरे अप हो जाएगा और ये समतल हो जाएगा, इसमें ग्रेडेशन हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ए ग्रेडेशन, क्योंकि इसमें हम लोग ऐड कर रहे हैं। और अगर हम लोग डीग्रेडेशन की बात करें तो उसका क्या मतलब हुआ, degradation means breaking and wearing away the sediments and lowering the level of land. मतलब अगर कहीं पे ज़मीन अप है, कुछ इस तरीके से ऊंचा है, तो इसमें ब्रेकिंग होगा, ये नेचुरल भी हो सकता है और ह्यूमन के द्वारा भी हो सकता है। तो इसमें ब्रेकिंग होगा और इसका लेवल धीरे धीरे डाउन किया जाएगा और उसके बाद ये समतल हो जाएगा, मतलब इसमें ग्रेडेशन हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, इस प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे डिग्रेडेशन। मतलब दोनों समतल करने का ही प्रोसेस है, लेकिन एक में हम लोग क्या कर रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल ऐड करके उसको बराबर कर रहे हैं, और एक में हम लोग क्या कर रहे हैं, जो एक्स्ट्रा मटेरियल इसमें है उसको रिमूव करके उसको बराबर कर रहे हैं। तो यही दो चीज़ हो गया, ए ग्रेडेशन और डिग्रेडेशन। अब आगे जो दो टॉपिक दिया हुआ है, पहला है इरोजन और दूसरा है डिपोजिशन। ये दोनों किस चीज़ का टाइप है, ये वेदरिंग का ही दो टाइप है। हम लोग पढ़े थे कि वेदरिंग दो टाइप का हो सकता है, एक इरोजन हो सकता है और एक डिपोजिशन हो सकता है। तो उसी के बारे में यहाँ पे हमें डिटेल में पढ़ना है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इरोजन क्या होता है। इरोजन का मतलब क्या हुआ, इसको ध्यान से समझना। जब भी वेदरिंग होता है तो हम पढ़े थे कि बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स में बढ़ जाते हैं ये जो रॉक्स हैं, और अगर ये पार्टिकल्स मूव करके किसी भी रीजन से, या तो ये विंड से मूव हो सकते हैं या तो रनिंग वाटर अगर यहाँ पे आ गया तो उसके कारण ये पार्टिकल्स बह के कहीं और चले जाएंगे। तो इन पार्टिकल का यहाँ से मूव कर जाना, यहाँ से कहीं और चले जाने को ही हम लोग इरोजन बोलते हैं। आप लोग पढ़े होगे, सुने भी होगे सॉइल इरोजन, मतलब मिट्टी का कटाव जो होता है, मिट्टी कट के बह के कहीं और चले जाता है तो उसको हम लोग सॉइल इरोजन बोलते हैं। तो इरोजन वही चीज़ है और कुछ नहीं है। और दूसरा क्या है, डिपॉजिशन। डिपॉजिशन का मतलब क्या हुआ, डिपॉजिट हो जाना। मतलब कहीं पे ये जो पार्टिकल यहाँ पे टूटा था ना, बहुत सारा पार्टिकल वेदरिंग प्रोसेस के कारण यहाँ से टूटा था, तो ये पार्टिकल बह के या उड़ के कहीं और जाके अगर जमा हो जाता है तो उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं डिपॉजिशन। बहुत सिंपल चीज़ है। अब देखो यहाँ पे जो हम लोग ए ग्रेडेशन और डी ग्रेडेशन पढ़े थे ना, ए ग्रेडेशन का मतलब क्या हुआ, अगर कहीं पे ज़मीन डाउन है तो भर के धीरे धीरे उसका लेवल अप हो जाना, और कहीं अगर ज़मीन अप है, ये डिग्रेडेशन के बारे में बता रहे हैं कि अगर कहीं ज़मीन अप है तो उसका लेवल डाउन हो जाना, इसका पार्टिकल धीरे धीरे यहाँ से मूव कर जाना। तो ये जो ग्रेडेशन, ए ग्रेडेशन जो होता है, ए ग्रेडेशन होता है डिपॉजिशन के कारण, बहुत सारा पार्टिकल इसमें आके डिपॉजिट हो जाता है, जमा हो जाता है, और उसी के कारण ए ग्रेडेशन हो जाता है। और ये जो डिग्रेडेशन होता है ना, डिग्रेडेशन किसके कारण होगा, इरोजन के कारण, क्योंकि डिग्रेडेशन में क्या होता है, ऊपर का पार्टिकल मूव कर जाता है, यहाँ से हट जाता है और धीरे धीरे वो लेवल में आ जाता है। तो अब इरोजन के बारे में यहाँ पे पढ़ लेते हैं। इरोजन और डिन्यूडेशन, इसका दो नाम है, ये इरोजन भी बोल सकते हैं और डिन्यूडेशन भी बोल सकते हैं। Refers to gradual wearing and carrying away of all those loose particles of disintegrated rocks.
मतलब जो पत्थर से बहुत सारा पार्टिकल ब्रेक डाउन होता है ना, यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन उसका होता है, तो इन पार्टिकल्स का कैरिंग अवे हो जाना, मतलब वहाँ से अलग चले जाने को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इरोजन या डिन्यूडेशन बोलते हैं। Which lie exposed on earth surface by weathering and agents of gradation. और ये जो रॉक्स होते हैं ये कहाँ पे, हमारे अर्थ के सरफेस पे ही होते हैं और ये एक्सपोज्ड होते हैं all types of weather changes की तरफ, और इसी के कारण इसमें डिसइंटीग्रेशन होता है, ये छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ते रहते हैं। और इन पार्टिकल्स का जो मूवमेंट होता है वो किसके किसके कारण होता है, या तो रनिंग वाटर के कारण वो पार्टिकल्स एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं, उनमें इरोजन हो सकता है, या तो विंड के कारण इरोजन हो सकता है, या तो मूविंग आइस के कारण इरोजन हो सकता है, या तो सी वेव्स के कारण भी इरोजन हो सकता है। तो यहाँ तक इरोजन समझ गए। इरोजन मतलब सिंपली क्या होता है, बहुत सारे पार्टिकल्स का एक जगह से मूव करके कहीं और चले जाना। और आगे दूसरा टॉपिक हमारा है डिपोजिशन। ये जो पार्टिकल यहाँ से मूव करके गए ना, अगर वही पार्टिकल कहीं जाके रुक जाएंगे तो उसी चीज़ को हम लोग क्या बोलेंगे, डिपोजिशन बोलेंगे। कहीं जाके अगर डिपॉजिट हो गए, जमा हो गए, तो उसी को हम लोग बोलेंगे डिपोजिशन। उसी का डेफिनेशन यहाँ पे दिया गया है, deposition refers to the laying down of sediments which have been carried from dif-, uh, distant part of the earth surface by various agents of gradation. Agents of gradation का मतलब किसके कारण ग्रेडेशन होता है, जैसे कि रनिंग वाटर के कारण ग्रेडेशन होता है, विंड के कारण, मूविंग आइस के कारण और सी वेव्स के कारण। तो ये सब जो एजेंट है इनके कारण जो पार्टिकल मूव हो रहे थे, एक जगह से दूसरे जगह जा रहे थे, अगर वो पार्टिकल कहीं सेटल हो जाते हैं, कहीं जाके रुक जाते हैं, तो इसी चीज़ को हम लोग बोलेंगे deposition. The continuous process of deposition result in the formation of soil at other places. और डिपोजिशन के कारण ही सॉइल का फॉर्मेशन होता है, यानी कि मिट्टी का फॉर्मेशन होता है। बहुत सारे पार्टिकल उड़ के या पानी में बह के आएंगे और बहुत सारे पार्टिकल अगर एक जगह पे जमा हो जाएंगे तो मिट्टी का फॉर्मेशन हो जाएगा। The rate at which erosion takes place depends on the temperature of a place, vegetation cover, rainfall, slope of the land, type of the soil and changes in land use. किसी जगह इरोजन कितना तेज होगा या कितना स्लो होगा ये बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है। जैसे कि अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है कहीं का तो वहाँ पे इरोजन बहुत तेज़ी से होगा, वहाँ का मिट्टी बहुत जल्दी उड़ेगा, बहुत जल्दी वहाँ का मिट्टी बह के कहीं और चले जाएगा। वेजिटेशन कवर यानी कि वहाँ पे प्लांट्स कितने ज़्यादा है उस पर भी डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा प्लांट्स होगा, जितना ज़्यादा ट्री होगा, उतना कम इरोजन होगा, मतलब वहाँ से कम मिट्टी बहेगा उतना ही। और अगर कहीं पे ट्री ही नहीं है, बहुत कम प्लांट्स है, बहुत कम ट्री है, तो वहाँ का मिट्टी बहुत जल्दी टूट टूट के बहने लगेगा। रेनफॉल, रेनफॉल जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा इरोजन होगा, आपको पता है। Slope of the land, slope का मतलब होता है ढाल। अगर स्लोप बहुत ज़्यादा है, ऐसे है कुछ, तो वहाँ पे इरोजन बहुत तेज़ी से होगा, बहुत जल्दी ये टूटेगा।
और स्लोप बहुत कम है, मतलब ऐसा है ढाल बहुत कम है, तो वहाँ पे इरोजन बहुत कम होगा। Types of soil and change in land use. मिट्टी का क्या टाइप है, मिट्टी अगर बहुत कठोर है, बहुत हार्ड है, तो वहाँ का सोइल का इरोजन बहुत कम होगा, और मिट्टी अगर बहुत सॉफ्ट है तो वहाँ पे सोइल का इरोजन बहुत तेज़ी से होगा। और किसी भी लैंड के पोर्शन को हम ह्यूमंस कैसे इस्तेमाल करते हैं उस हिसाब से भी हम लोग बोल सकते हैं कि इरोजन तेज़ी से होगा या इरोजन स्लो होगा उस लैंड का। तो इस पार्ट में हमें जितना कुछ पढ़ना था हमने कंप्लीट कर लिया। हमने डिपोजिशन तक जितना भी टॉपिक गिवन था सब हमने अच्छे से पढ़ लिया। अब नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे एजेंट ऑफ ग्रेडेशन, यानी कि जो ज़मीन समतल हो जाता है अपने आप नेचर में, वो क्यों होता है, किस किस रीजन से होता है। तो यहाँ पे रनिंग वाटर उसका रीजन है, ग्लेशियर उसका रीजन है, विंड है, सी वेव्स है, सबके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कि कैसे कैसे ज़मीन का लेवलिंग हो जाता है, उसका ग्रेडेशन हो जाता है। उसके बाद थर्ड पार्ट में हम लोग सॉइल के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। इस चैप्टर का जो क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ होगा वो क्वेश्चन आंसर के वीडियो आने के बाद आपको हमारे website DAV Guru dot in पे डाउनलोड करने को मिल जाएगा। इस वेबसाइट पर आपको बहुत सारे नोट्स मिल जाएंगे, आपको बस चैप्टर का नाम सर्च करना होता है और उसके बाद उस चैप्टर का जो भी नोट्स अवेलेबल होता है आपको डाउनलोड करने का लिंक दिख जाता है। तो एक बार इस वेबसाइट को जरूर चेकआउट करना। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, जिस पे आप मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो और वहाँ से मुझसे कोई भी डाउट पूछ सकते हो, तो उसको भी एक बार जरूर चेकआउट करना। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।